आपको पता है 2016 में मेरा एक फ्रेंड था, उसने मुझे बोला उसको इन्वेस्ट करना है, उसको 25,000 रुपए। मैंने उससे रिलायंस के शेयर खरीद लिए उस समय। फिर वो शायद भूल गया इनके बारे में क्या हुआ, वो बाहर पढ़ने चला गया था, कनाडा चला गया था। और पिछले ही साल 2022 में उसने देखा कि जो उसके 25,000 रुपए थे ना, वो अब 2 लाख के ऊपर हो गए। आज मैं आपको ऐसा ही स्टॉक बताऊंगा जिसमें आप खरीदो और भूल जाओ। Hi guys, my name is Harsh Goela. I'm an investor trainer and mentor in stock markets. और आज आपको मैं ऐसी कंपनी बताने वाला हूं ना, मुंह खुला रह जाएगा और मुंह से पानी आना शुरू हो जाएगा। मैं आपको इस कंपनी के बारे में बताऊंगा, इस कंपनी का बिजनेस क्या है, इसके एडवांटेजेस क्या हैं, इनके मोड्स क्या हैं और फ्यूचर में क्या प्रोस्पेक्ट है। It is crazy. एक चीज और याद रखना, उससे पहले आप डिसाइड करो कि आपको स्टॉक में इन्वेस्ट करना है कि नहीं। खुद रिसर्च जरूर करना, वो एसेंशियल है। अगर आप चाहते हो कि goela मुझे फंडामेंटल्स में थोड़ी और मदद करते रहो मेरी रिसर्च में, then दोस्त सब्सक्राइब अभी के अभी दबा दो, because आपको पता है क्वालिटी इधर ही मिलेगी। जो कंपनी मैं आज आपको बताने वाला हूं ना, ये रिन्यूएबल एनर्जी में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करेगी, ईवी की ग्रोथ में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करेगी, और मुझे पता ही कंपनी अच्छा करेगी करेगी क्यों, ये बैटरीज बनाने में हेल्प करते हैं। जो कंपनी की मैं बात करने वाला हूं वो है Gujarat Fluorochemicals Limited. It is crazy. तो शुरू करते हैं gujarat fluorochemicals. ये कंपनी 30 साल पुरानी है और एक्सपर्ट है फ्लोराइन केमिस्ट्री में। अब ना हो सकता है मैं थोड़ा टेक्निकल चला जाऊं क्योंकि केमिकल इंडस्ट्री को समझना डिफिकल्ट हो जाता है, इसमें काफी कॉम्प्लेक्स चीजें होती हैं। और देखो यार, मैं तो साइंस बैकग्राउंड से नहीं हूँ और अगर आपको भी इतनी अंडरस्टैंडिंग नहीं है इन एलिमेंट्स की ना, तो हो सकता है थोड़ा कंफ्यूज हो, बट चिंता मत करो, goela है आपके साथ, आपको सब आसान भाषा में बताऊंगा और आपको बताऊंगा इसमें कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अब इनके बिजनेस के 4 पार्ट्स हैं, तो हर एक पार्ट आराम समझते हैं। सबसे पहले आता है फ्लोरोपॉलीमर्स। अब फ्लोरोपॉलीमर्स क्या होता है? जब आप उठते हो ना, फोन यूज करोगे उसमें है, कोई भी इलेक्ट्रिक गैजेट में सेमीकंडक्टर है उसमें फ्लोरोपॉलीमर है, आपकी गाड़ी में है, आपके वाटर फिल्टर में होता है, आपके डिश वॉशर में होता है, आपके कुकिंग स्टोव पे होता है, आपकी कॉफी मशीन में होता है, you name it. Because ये इतना इंटरेस्टिंग केमिकल है जो डिटर्जेंट से साफ नहीं होता तो फूड प्रोडक्ट्स में यूज होता है, जो थर्मल रेजिस्टेंस रखता है, ज़्यादा जल्दी जलने से बचाता है, इलेक्ट्रॉनिक्स भी होता है, ये इलेक्ट्रिसिटी बहुत ब्यूटीफुली कंडक्ट करता है और ये स्टिकी भी नहीं होता। इन सब नेचर की वजह से ये हर जगह यूज होता है। इसके बारे में थोड़ी और डिटेल में बात करेंगे बट वीडियो के एंड में। अभी पहले आपको 4 पिलर समझा दूं। और ये कंपनी फ्लोरोपॉलीमर्स का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है इन our country. इनके प्रोडक्ट्स क्या क्या है? PTFE, PFA, FEP, FKM, PVDF, PTFE additives and PPA। आपको बोला था ना हो सकता है प्रोडक्ट्स के नाम समझना है, बट वीडियो देखो और अपॉर्चुनिटी को सीज करो। सेकंड बिजनेस का पार्ट आता है केमिकल फ्लोरो स्पेशलिटीज में। बेसिकली ये कंपाउंड्स होते हैं, ये केमिकल्स होते हैं जिनमें बहुत भारी मात्रा में फ्लोराइन यूज किया जाता है। इसका काम क्या होता है? ये काम आता है फार्मास्यूटिकल्स में, एग्रोकेमिकल्स में और पेस्टिसाइड्स में। इनके प्रोडक्ट्स कौन कौन से हैं? EDF है, TEOF, BTFM, DFMC, DCT, FMA। Third pillar है रेफ्रिजरेंट्स का। अब रेफ्रिजरेंट्स होता है कोल्ड स्पेसेस में यूज, ये होता है एसी में यूज, और हिंदुस्तान के अगेन लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर हैं ऑफ the refrigerant compound, जो टर्म होता है HCFC 22 से। इनके दूसरे प्रोडक्ट्स क्या हैं? इनके हैं HFC 125, HCFC 32, HFC 134A, HFC 410A और HFC 407C। And fourth pillar आता है केमिकल्स का, और इंडिया के one of the leading producer है ऑफ इंडस्ट्रियल केमिकल्स। इसमें आपके आते हैं methylene chloride, hydrogen gas, AHCl, HCl, H2SO4, सब ये कंपनी बनाती है। आपको समझ आ गया इस कंपनी के चार पिलर्स क्या हैं पूरी केमिकल इंडस्ट्री में। अब देखते हैं इस कंपनी की अपॉर्चुनिटीज क्या क्या है, एंड they are crazy. अब ये कंपनी इसलिए हमारे रेडार में आई और ये कंपनी इतना स्ट्रॉन्ग इसलिए कर रही है because of these दो इनके जो पिलर्स मुझे बहुत पावरफुल लगते हैं। सबसे पहला है पॉलीमर्स। जो फ्लोरोपॉलीमर का गेम है ना, जैसे मैं आपको उसके बारे में बताया कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर लेता है अच्छे से, चिपकता नहीं है, थर्मली कंट्रोल कर लेता है, सेमी कंडक्टर्स में यूज होने लग गया है, ये 5G towers में यूज होने लग गया है, ये ऑटोमोबाइल में यूज होने लग गया है, और इसकी डिमांड हिंदुस्तान में बढ़ती ही जाएगी। और आपको पता है इसकी one of the main demand क्या है? मेन डिमांड ये है कि ये EV के लिए असेंशियल है to create EV batteries. India में लिथियम रिजर्व फाउंड हुई है जम्मू कश्मीर में। हाँ, अब उस रिजर्व को एक्चुअलिटी में यूज करने में हो सकता है 15 साल लग जाए, बट लॉजिक ये है कि India is going towards the direction और ये कंपनी उससे सबसे ज्यादा बेनिफिट करने वाली है। Because fluoropolymer ना इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में यूज होगा, बैटरीज में यूज होगा, सोलर पैनल्स में यूज होगा, हाइड्रोजन फ्यूल सेल्स में यूज होगा। It is going to be a integral part. Hindustan के लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं ही इसके, बट वर्ल्ड में 5th largest producer है। This is sheer dominance. दूसरी चीज जो मुझे इस कंपनी में बहुत स्ट्रॉन्ग लगती है वो है रेफ्रिजरेंट्स का सेगमेंट। अब इंडिया में बहुत बड़ा चैलेंज किसका है, वो है फूड वेस्टेज का, ग्रेन वेस्टेज का। और इस पार्ट में गवर्नमेंट भी पुश कर रही है। अगर आपको इस साल का बजट ध्यान हो तो सरकार ने बोला था कि जो फूड वेस्टेज हो रही है हम उसको कम करना है, उसको यूज करने के तरीके ढूंढने हैं। अब ग्रेन वेस्टेज होती क्यों है? ग्रेन वेस्टेज इसलिए because हमारे देश में कोल्ड स्टोरेज का इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल भी स्ट्रांग नहीं है और ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। कोविड वैक्सीन में तो इसका इशू आया ही था। दूसरा इशू ये आता है, अगर आप कभी चॉकलेट खरीदोगे ना और वो पिघल के दोबारा जमी है, उसका फ्लेवर खत्म हो जाता है, उसका डिस्टिंक्ट क्वालिटी खत्म हो जाती है। एंड अनफॉर्चुनेटली इंडिया में जो मैसिवली चॉकलेट्स बिकती है ना, वो पिघलती हैं, फिर दोबारा उनको फ्रीज से आता है, तब जाके वो बिकती है। So cold storage is a thing जिसको इंप्रूव करना है, और इसमें दोस्त रेफ्रिजरेंट्स ही तो काउंट होंगे। अगर आप एकदम शॉर्ट टर्म देखोगे और मिड टर्म देखोगे ना, इसका स्कोप बहुत ज्यादा है। मतलब it is expected कि ये स्टॉक सीधा ऊपर जा सकता है। प्लस ये कंपनी एक्सपोर्ट करती है to America, Europe, Japan, Asia, world wide तो है। और इसके ऊपर इनकी R&D is extremely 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 strong. अगर आप सोच रहे हो कि यार ये मैं रिसर्च कैसे करूं, मुझे कैसे पता चलेगा? Then trust me, एक रिसर्च ना एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है और बहुत जगह आप अटकोगे और आपको लगेगा बाल नोच लूं, मुझे समझ नहीं आ रहा कुछ, which is fine. ये एक प्रोसेस है। All you need is that कोई आपको गाइड करता रहे उसमें। इसके लिए मेरा पूरा एक स्टॉक मार्केट कोर्स है जो एक मेंटरशिप प्रोग्राम है। अगर आप चाहते हो कि goela आपके पीछे खड़ा रहे, then दोस्त उस कोर्स को जरूर चेकआउट करना। वेबसाइट से देखते हो वरना लिंक तो डिस्क्रिप्शन में है ही। अब बात करते हैं एंट्री बैरियर्स की। केमिकल इंडस्ट्री का सबसे बड़ा एडवांटेज भाई साहब यही है कि इसमें घुसना आसान नहीं है, because आपको गवर्नमेंट रेगुलेशंस पार करनी है, आपको सर्टिफिकेशन चाहिए, आपको अपनी सप्लाई चेन ठीक करनी पड़ती है, आपको बहुत स्ट्रॉन्ग R&D team चाहिए होती है टू प्रोड्यूस सच केमिकल्स। तो केमिकल इंडस्ट्री में कोई नई स्टेप की एंट्री वैसे मुश्किल है, gujarat fluorochemicals के लिए और भी बढ़िया। चलो बिजनेस समझ लिया, अपॉर्चुनिटीज भी समझ ली, बट क्या कंपनी एक्चुअलिटी में कुछ स्टेप ले रही है इसके लिए? हमें कैसे पता है यार? हमें ऐसे पता है क्योंकि ये कंपनी ने बोला है कि ये कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, अब भर भर के पैसा और डाल रहे हैं, अपनी प्रोडक्शन बढ़ाएंगे, बेटर करेंगे, R&D better करेंगे। कितने पैसों से? 3169 करोड़ फ्रॉम 2022 टू 2024 कंपनी में इन्वेस्ट होंगे। दो एरियाज जहां पे स्पेसिफिकली इन्वेस्ट कर रहे हैं। सबसे पहला है बैटरी केमिकल्स, ईवी पे फोकस करें सो that EV की बैटरी, सोलर पैनल की बैटरीज इनके थ्रू बने, इनके केमिकल्स यूज हों, और इसमें तो भाई साहब पांचों उंगलियां घी में हैं। प्लस ये कंपनी PVDF के सोलर फिल्म प्रोजेक्ट्स बना रही है, ये PVDF की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज बना रही है। आप देखोगे ना, ये कंपनी फोकस है कंप्लीटली रिन्यूएबल एनर्जी में, और ये कोई नई कंपनी नहीं है, ये वो कंपनी है जो वर्ल्ड के टॉप डॉग्स में आती है। This is the opportunity for us. और दूसरा ये है, आपका काम और ईजी करने के लिए ना, वीडियो 2 सेकंड पॉज करो और जो कंपनी आप चाहते हो कि goela तुम एनालाइज कर डालो अच्छे से, उस कंपनी का नाम नीचे लिख दो। जो सबसे कॉमन आंसर होगा उसमें वीडियो आएगी, पक्का प्रॉमिस। अब जाते हैं फाइनेंशियल्स में और कंपटीशन से कंपेयर करते हैं। आइए, जैसे हम देखते हैं कि sales growth, profit growth, ROE, ROCE सब बेटर है SRF का, तो नंबर 1 पोजीशन में ही आता है। नंबर 2 में आता है gujarat fluorochemicals. यहां पर देखोगे इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बेटर है, PE better है। हाँ, फाइनेंशियल अच्छे हैं बट इंडस्ट्री टॉप नहीं है, but the opportunity this company has, it's crazy. और 30 साल के एक्सपीरियंस है कंपनी के पास। अब जाते हैं इसके टेक्निकल्स में। देखो शेयर प्राइस तो अराउंड 3000 है जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और ऑल टाइम हाई से काफी नीचे आ गया है, बट ये एक स्टैगिश फेज में आ रहा है और आप देखोगे यू टर्न भी मारा है। So this can be a great entry point for you. और इसमें को डिसाइड करने से पहले ना, एक और कंपनी है जो रिन्यूएबल एनर्जीज में काम कर रही है, वो है बोरोसिल रिन्यूएबल्स। मेरी पर्सनली मैं उसको बहुत कंपनी को फेवर करता हूँ, उसकी वीडियो ये है, चेकआउट करना। बट कर रहे हो तो यार सब्सक्राइब भी कर देना यार, हमारा भी भला हो जाएगा, ठीक है।